Good morning guys, मैं हूँ भावना, trained from VLCC, hair, makeup and skin. आज हम बात करेंगे हनी की, मेरे पास है हनी, शेहद, किसी भी ब्रैंड का आप हनी यूज कर सकते हैं, हनी के फायदे क्या है, हनी के बहुत सारे फायदे हैं हमारी हेल्थ के लिए और हमारी स्किन के लिए, हमारे हेयर के लिए, सबसे पहले मैं बात करूंगी अपनी हेल्थ की हनी में किस तरीके से हमारी हैपर?? हनी में कैल 아침 होता है मैगनेशें होता है, गुलकोज होता है बोखत सारे ऐसी चीज़े होती है इसा में विटामीन बी वन और पी six होता है अन्टीसाप्टिक होता है अंटीपतियाल प्रोपरटियस होती है जिससे कि ये हमारी health में और हमारी skin को वाइदा देता है और ये हनी से क्या होता है हनी का डेली आपको इसका एक चमच आपको morning में डेली लेना है मैं कैसे लेती हूँ मैं वो बताती हूँ मैं सबसे पहले morning में उठके brush fresh करने के बाद सबसे पहले मैं एक चमच हनी लेती हूँ और उपर से आजकल तो समर है तो मैं आरो वोटर पीती हूँ, winter में मैं वोम वोटर पीती हूँ क्योंकि बहुत से लोग होते हैं जिनने गरम पानी से एसीडिटी की प्रॉब्लम हो जाती है तो मुझे भी गरम पानी से एसीडिटी हो जाती है तो इसलिए मैं समर में आर वटर और विंटर में पानी को हलका सा वोम कर लेती हूं गरम कर लेती हूं उसके साथ मैं हनी लेती हाट की कोई प्रोब्लम आपको नहीं होगी, अगर आप हनी रोज खाएंगे, हाई बीपी, लो बीपी की प्रोब्लम जोती है, वो इसको कंट्रोल करता है, मैं लास्ट वन येर से तो कंटीनू खा रहे हूं, इससे मेरा बीपी काफी ज्यादा लो रहने लग गया था, जिससे मैं बहुत परिशान थी, तो मैंने हनी खाना शुरू किया, जिससे टच्चूड मेरा बीपी कंट्रोल है, लो नहीं है, और सेकिंड जो है, ये इसमें मॉर्निंग में खाने से पूरा दिन आप में एनरजी बनी रहती है, और ये कोई भी वर्क आउट करते हो, आप वो करते होता है, इसलिए मैं मॉर्निंग में इसको लेना पसंद करती हूँ, जिससे की मेरे अंदर एनरजी बनी रहे, और इससे मेरी बीपी की प्रॉब्लम कंट्रोल होई है, और स्किन के बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो होती है, जैसे स्कार्स होते हैं, अनिवन स्किन होती है, डा कि स्किन क्लियर होनी शुरू हो जाएगी, तो बहुत सारे चेंजिस मैंने देखे हैं हनी खाने से, बट मेरी एक रिक्वेस्ट आप से, लोग क्या करते हैं, बहुत से लोगों को मैं कुछ चीज एडवाइस करते हूँ, जो लोग फोलो करते हैं, रिजल्ट अच्छा आता ह बट जो लोग वन मंद खाएंगे और छोड़ देंगे, मेरी जो लाइफ है, उसमें बहुत जारी चीज़ें ऐसी हैं, जैसे कि हम ब्रीध करते हैं, सोते हैं, नहाते हैं, खाते हैं, वो हमारी लाइफ का हिस्सा ही है, ऐसे ही बहुत जारी चीज़ें हैं मेरी लाइफ में, जिसको मैं कभी भी नहीं छोड़ती है आप ये देखे मेरा हनी खतम होने वाला था उससे पहले खतम होने से पहले मेरा हनी आ गया है तो ये मेरी लाइफ का एहम हिस्सा है कि में को स्ट्रेस की वज़ से ब्रीधिंग प्रॉब्लम बहुत जादा हो गई थी तो उसमें भी इसन को मैं डाट डाट के खिलाती हूँ कि बच्चे खाना पसंद नहीं करते तो बच्चों के लिए हमारे लिए इसका हर मतलब आप घर में बड़ा बच्चा सब इसको खाए इसका एक चम्मच मॉर्निंग में जरूर ले इससे आपका इम्म्यून सिस्टम भी स्ट्रोंग होगा और जो हमारे थ्रोट में जो बैक्टीरिया जो होता है जो इन्फेक्शन है करोना का उससे क्या होगा ये बैक्टीरिया को पनपने ही नहीं देगा उससे हमारी सेफटी करेगा और हमारे इम्म्यून सिस्टम को भी ये स्ट्रोंग करेगा तो मार्किन में बहुत सारी ऐसी च को बच्चे को स्टुम करने के लीए तो इसको आप डेली खाये मेरी रिक्वेस्ट आप सबसे भच्चों को दीजी बच्चों को तो मीठा पसंद होता है तो बच्चे अनााम से अच्छी चीज आपको मार्केट में अपने इम्यून सिस्टम को अपनी स्किन को हेल्दी करने के लिए और कहा मिलेगी चूटी सी मैं बात आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ अगर आप सुनना पसंद करेंगे तो मेरे जो ग्रैंट पेरेंट्स थी अब वह इस दुनिया में तो मेरी जो ग्रैंट फादर थे वह 95 आपके थी जब उनकी वह इस दुनिया से चले गए और यह नहीं कि वन मन्त खाया और छोड़ दिया नहीं रेगुलर अपनी लाइफ का हिससा बना लीजे और अगर आपको डाइबिटीज है तो आप अपनी डॉक्टर के सला से इसको किस तरीके से खाना है तो आपको खा सकते हैं क्योंकि यह मीठा होता है तो आप अपनी डॉक